नमस्कार दोस्तों सुवागर आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने पर SIM card not detected problem solve कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों कई बर क्या होते हैं हम SIM card को insert कर देते हैं उसके बाद हम यह देखते हैं कि SIM card not detected तो हो सकते SIM card में problem हो सकते हैं यार फिर अपकी device में हो सकते हैं तो आपको क्या-क्या solution करना होगा सब कुछ आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हो अगर दोस्तो आपको भी ये problem solve करना है तो वीडियो को पूरा जरू देख लेना ठीक है वीडियो देखने के बाद पर ट्विटर पर फॉलो करके message जरू कर लीजिए तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं इसका solution सबसे पहरे तो दोस्तों आप device को एक बार restart करके देखिए रिश्टार्ट के बार problem solve हो तो ठीक है नहीं होते है तो दोस्तों आप अपने SIM को एक बार eject करके insert कर करके देखिए ठीक है इंसर्ट करके देखिए आपको SIM जो है बाहर में निकाल लेना है मुबाइल से उसके बाद दोस्तों दुबारा से आप SIM को भर के देखिए अगर problem solve हो जाता है सिम का detect हो जाते है तो ठीक है फिर भी problem आ रहाए तो दोस्तों आपको अगला solution करना होगा कर देने के बार आपका जो नेट्रोक है वो सर्च करना लग जाते है ठीक है तो आप वो करके देखिए तो इससे problem solve हो जाए तो ठीक है फिर भी problem आते हैं तो दोस्तों आपको क्यारना क्या है connection and sharing पर जाए नेट्रोक सेटिंग को एक बार reset करने की कोशिच कीजिए reset वाइफ पर solve हो जाएगा फिर भी दोस्तों आपको problem आ रहा है बार बार तो दोस्तों आप अपने sim को जो है दुबारा से eject कर लिजे यानि कि sim को बाहर में निकल के दूसरे phone पे जो है use करके देखिए अगर उस phone पे काम कर जाता है तो ठीक है अगर उस phone पे भी जो है यह sim card detect नहीं हो लीजेगा ठीक है तो वह आपको बता देगा कि उस दूसरे नंबर पे हुआ किया है detect क्यों नहीं हो रहा है साइड आपका जो सी में वह यहाँ पर deactivate हो चुका होगा ठीक है तो आपको reason बटाएगा तो उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि यह problem की हो रहा है उसके बाद next पे आप problem को solve कर पाओगे लेकिन मान लिजेए उस दूसरे phone पे काम कर रहे और आपके phone पे sim काम नहीं कर रहे तो फिर आप क्या कर सकते हैं तो दोस्तों आप जाएए आपने about phone पे और software को update कर लिजिए ठीक है software को update वगएरा करने के बाद दोस्तों आप दुबारा से sim को eject करके जो है आप insert करके देखें उससे आपका काम बन जाएगा problem भी solve हो जाएगा अगर sim का detect नहीं हो रहा है तो software update करने के लिए आपको वाइफाई का मदद लेना होगा ठीक है वाइफाई से जो है दोस्तों आप अपने software को update कर ले और उसके बाद दोस्तों आप देख लिजेगा problem जरूर फिक्स हो जाएगा तो यह दोस्तों कुछ important solution जो है मैंने आपको दिया है ट्राइ करके देखें कम जरूर बन जाएगा तो आज के लिए बस इतना है thanks for watching